जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, आज हम लोग सेट पढ़ेंगे 10/7/2024 का शिफ्ट नंबर 4, यानी ये 32वां सेट होगा और इसकी पीडीएफ हम TELEGRAM में डाल देते हैं जिससे आप सभी को बेनिफिट होता है। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, यदि गो, दो गोलों के पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात इतना है तो आयतन का क्या? देखो ये जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होते हैं वो चार पाई आर वन स्क्वायर, चार पाई are to square, यानी चार पाई चार पाई कट जाता है, तो एक तरीके से ये आर वन का स्क्वायर और are to का स्क्वायर ही बचता है। तो इसी हिसाब से आयतन चार बटा तीन पाई आर वन का क्यूब, चार बटा तीन पाई are to का क्यूब, तो बचेगा सिर्फ आर वन का क्यूब और are to का क्यूब। ओरल कर सकते हो इस क्वेश्चन को, पर हम बता रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं 7 का स्क्वायर होता है, ये 9 का होता है, तो 7 का क्यूब होता है 343 और 9 का 729। उम्मीद है मेरी बात समझ गए होंगे। तो इसका आंसर ये है, मेरे शब्दों को सुनो, अगर नहीं समझ में आया तो दोबारा सुनो, क्लियर है ना अन्ना? तो इस क्वेश्चन का आंसर three forty three seven three forty three is to seven two nine. दूसरा समांतर है, अगर समांतर है तो A one upon A two, B one upon B two does not equal to C one upon C two, तो सी वन वाला पार्ट माइनस टू है और सात है तो वो है ही नहीं, तो A one upon A two, B one upon B two कर लो, यानी पांच अपॉन के प्लस वन ऐसे कर लेंगे और के अपॉन चार ऐसे। अब इसकी कैलकुलेशन बहुत टफ नहीं है, पांच गुणे चार को आप ऐसे रखो और के के प्लस वन ऐसे रखो। अब मेरे प्यारे दोस्तों के का मान यहां पर चार घोषित कर दो, क्योंकि चार रखोगे तो चार, ये पांच, पांचों का बीस, तो के का मान ही पूछा गया है चार। समझ गए? बाकी ऑप्शन से कर लो। पी किसी काम को बारह दिन में कर लेता है, क्यू उसी काम को चौबीस दिन में कर लेता है। पहला उद्देश्य एलसीएम जो कि चौबीस आया, बारह से भाग दोगे दो बार में, चौबीस से भाग दोगे एक। फिर अब पी और क्यू एक साथ काम करते हुए उसी काम को कितने दिन में, फर्जी क्वेश्चन पूछ रहा है ना आजकल, टाइम एंड वर्क में फर्जी पूछा है, तीन से भाग दे देना, आठ आंसर आ जाएगा। इस क्वेश्चन पे थोड़ा सा प्रकाश और पेशेंस दोनों चीज काम आएगी। कॉलेज लाइब्रेरी की पहली मंजिल में छह विषयों की पुस्तकों का विवरण नीचे दी गई तालिका में दिया गया है। गणित और कंप्यूटर का सर्किट थ्योरी और ग्राफ थ्योरी से अनुपात ज्ञात करो। देखो कॉलेज की जो लाइब्रेरी होती है वो मेन रोल प्ले करती है। बड़े बड़े जो कॉलेजेस होते हैं, थोड़ा सा ज्ञान दे देते हैं, जैसे मैं बीएचयू से एमसी किया हुआ है, तो मेरे यहाँ एक तो डिपार्टमेंट की लाइब्रेरी अलग थी और एक मेन लाइब्रेरी अलग थी, जहां खूब सारे कंप्यूटर, जैसे आजकल आप जाते होगे।
कहां पर? अरे लाइब्रेरी में पढ़ने, वहां से पढ़ने को मिलता है। बीएचयू के लाइब्रेरी में, वहां सामने डेस्कटॉप हाई स्पीड के साथ, समझ गए ना, और वहां आप बैठ के पढ़ सकते हो, बहुत बड़ी लाइब्रेरी, समझ गए, ये चीज है, ठीक है। एंट्री होती थी, ये याद रखना। कब की बात, जब हम 2011-12 की बात बता रहे हैं, अब तो और हाईटेक हो गया होगा समाज। तो भैया लाइब्रेरी का बहुत रोल होता है। कहता गणित और कंप्यूटर का, गणित और कंप्यूटर, गणित और कंप्यूटर, तो जोड़ लो, आठ दो दस जीरो, छह एक जीरो सात हो गया, तीन चार सात, तीन चार सात, सत्रह और चौदह इकतीस, इकतीस हजार सात सौ सत्तर हो गया। और फिर कहता है सर्किट थ्योरी और ग्राफ थ्योरी का, भूल चूक लेनी देनी रहेगी, सर्किट थ्योरी और ग्राफ थ्योरी, इसको भी जोड़ दो तो अड़तालीस बासठ, अड़तालीस बयालीस नब्बे होता है, और 99 और 6 105 होता है, ठीक है। और भूल चूक लेनी देनी। अब देखो इसका, देखो यहां 10 यहां 31, तो यानी थ्री इज टू वन का रेशियो ही बनना चाहिए अकॉर्डिंग टू द ऑप्शंस। तीन का गुणा करके देखिए ये आता है कि नहीं, जीरो, नौ त्रिका सत्ताईस, दो हासिल, पंद्रह दो सत्रह हासिल, एक, ठीक है, सही है। तो three is to one is the right answer of this one. उम्मीद है क्लियर हो गया होगा, बाकी भूल चूक लेनी देनी। ये क्वेश्चन कह रहा निम्न तालिका एक परीक्षा में छह छात्रों द्वारा पांच अलग अलग विषयों में, डेटा दिख रहा है ना, दिख रहा है, प्राप्त अंकों का प्रतिशत दर्शाती है। कोष्टक में दी गई संख्या प्रत्येक विषय में अधिकतम अंक है। सभी छात्र छात्रों द्वारा हिंदी में, हिंदी ये वाली लाइन हिंदी है, ठीक है, डेटा नजर आ रहा है, ठीक है, नहीं आ रहा तो मैं बता रहा हूं नब्बे नब्बे अस्सी सौ सौ सत्तर है। अब सभी छह छात्रों द्वारा प्राप्त हिंदी में औसतन अंक, तो बच्चा क्या करता है 120 का 90 परसेंट, नब्बे परसेंट, अस्सी परसेंट, सौ परसेंट, सौ परसेंट, सत्तर परसेंट, पहले निकाला फिर भाग दिया फिर वो डस लेगा। आपको कुछ नहीं करना है, 120 ऐसे उठाओ जो कि टोटल दिया गया, और हमें औसत चाहिए तो ये छह लोगों का औसत, इसी में छह का भाग भी दे दो लगे हाथ, और इसके परसेंटेज जोड़ लो, तो ये 200 हो गया।
दो सौ हो गया, बीस इधर दे दोगे तो चार सौ हो जाएगा और बीस इधर कर देगा, अब ये बचा पचास और अस्सी, पांच सौ तीस परसेंटेज टोटल हमें निकालना है। इसे कैलकुलेट कर लो, then you will get the right answer. ठीक है, अब इससे ये बीस बार में गया, जीरो से जीरो गया, तिरपन दूना मतलब परसेंटेज दो जीरो खा जाएगा ना, एक सौ छह आंसर है ना आसान। ठीक है, डेटा आपको पीडीएफ हम देते हैं, वहां देख लेना, बोल तो दिया ही था। अब इस क्वेश्चन में बच्चा घबरा जाएगा, फर्जी क्वेश्चन है। कह रहा चौवन सेंटीमीटर सतह क्षेत्रफल वाले एक ठोस धातु, तो चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है और इसका सतह क्षेत्रफल वाले यानी सरफेस एरिया के बारे में बात कर रहा है। सरफेस एरिया होता है सिक्स ए स्क्वायर, तो यहां ए वन घोषित कर रहे हैं क्योंकि आगे भी कुछ बोल रहा है, और ये चौवन के बोला गया, छह से भाग दोगे नौ बार में, तो ए वन स्क्वायर बराबर नौ, तो ए वन बराबर आ जाएगा तीन। आगे की कहानी पढ़ेंगे। आगे कहता है कि घन को पिघलाकर इतने सेंटीमीटर सतह क्षेत्रफल वाले, फिर से सतह क्षेत्रफल यानी सरफेस एरिया के बारे में बात कर रहा है इतना, तो फिर से सिक्स ए टू का स्क्वायर और आठ बटा बारह, बरछंग बहत्तर, आठ से भाग दोगे तो नीचे आ जाएगा नौ, एक बटा नौ, तो ए टू बराबर आ जाएगा एक बटा तीन। आप सुनना, यहां इस वस्तु को पिघलाकर इस वस्तु में तब्दील की गई, तो दोनों के आयतन बराबर करोगे पर ये कितने बन जाएंगे, यानी इसका आयतन क्योंकि घन है तो तीन का क्यूब होगा, और कितने घन बनेंगे एन, और हर घन की भुजा क्या है एक बटा तीन, इसका क्यूबिक आप कर लोगे, तो क्यूबिक करोगे तो सत्ताईस गुणे सत्ताईस यानी सेवन टू नाइन हो जाए, यानी छोटे घनों की संख्या सेवन टू नाइन आ जाएगी। कितनी आ जाएगी? सेवन टू नाइन। चलिए क्वेश्चन नंबर छह के बाद क्वेश्चन नंबर सात, यदि किसी गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना है, गोले की त्रिज्या ज्ञात करो, सात आंसर आ जाएगा डायरेक्ट। पर आप करो पृष्ठीय क्षेत्रफल गोले का चार पाई आर वन मतलब आर का स्क्वायर होता है, जो कि 616 हो जाएगा, चार ऐसे पाई की वैल्यू बाईस बटा सात और आर स्क्वायर, अच्छा मैंने डायरेक्ट कैसे कर दिया वो भी बता देंगे, चिंता मत करो।
देखो 11 से ये दो बार में जाएगा, 11 से ये छप्पन बार में जाएगा, 8 से ये 7 बार में जाएगा, सात सत्ते उनचास, आर स्क्वायर तो यानी आर बराबर 7। देखो हमें कुछ चीजें याद होती हैं, कैसे कि अगर त्रिज्या 7 है तो जो सर्कल, यहां स्पेयर की बात हो रही है, सर्कल की बात कर रहा हूं, उसका सर्कमफेरेंस 44, एरिया एक सौ चौवन, एक सौ चौवन का 4 गुना ये, यानी एरिया का 4 गुना तो 4 पाई आर स्क्वायर, इसलिए हमने त्रिज्या 7 तुरंत माइंड में आ गया था, समझ गए। ये क्वेश्चन, दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में 15% वोट अवैध थे और एक उम्मीदवार को कुल वैध वोटों का 52% मिला और टोटल वोट थे 8000, तो टोटल 8000 वोट थे, पहले समझना, और इसमें 15% अवैध तो बचे कितने, पिचासी परसेंट, एट्टी फाइव परसेंट इसका वैध है। पहले बात को सुनना, फिर आगे कहता है जो बंदा जीता है उसे 52%, तो हर चीज अपने आप में 100%, तो जो हारा होगा उसको 48% मिला होगा। भाई जो जीता उसे 52, तो 100 में 52 गया तो हारने वाले का 48। कह रहा दूसरे उम्मीदवार को मिले वैध, तो इसका सिर्फ 48 परसेंटेज आपको निकालना है। अब देखो यहां परसेंटेज जीरो की बलि देंगे, ऐसा करो इसमें 2 का भाग दे दो पहले, तो इसको 4000 बोलोगे, तो 2 का यहां भाग दिया, 2 का यहां गुणा करो तो 170 परसेंटेज बोलोगे और इसे 48 परसेंटेज बोलोगे। अब खेल लेते हैं कैलकुलेशन को। देखो परसेंटेज जीरो की बलि मांगता है, फिर परसेंटेज जीरो की बलि मांगता है, इसका गुणा इसमें करके और 17 का गुणा कर लो, या यूनिट प्लेस भी देख लो ना, सात चौक अट्ठाईस, आठ अठाईस चौसठ, लास्ट में बत्तीस चौसठ यही है। तो इसका आंसर मेरे भाई फिर इसी को घोषित कर देना, ज्यादा सोचना ही नहीं, यूनिट प्लेस से कर लो, बत्तीस चौसठ आंसर, मुद्दा खत्म। कह रहा है 17 से विभाजित, पहले बहुत आते थे अब ये कम आते हैं। 17 से डिविजिबिलिटी रूल, देखो या तो 17 से एक ज्यादा हो या एक कम, ऐसा बनाओ तो 2 की पावर 256 तो ये 16 बन ही जाता है, तो 2 की पावर 4 और उसकी पावर 64 और बटा 17, तो ये 2 की पावर 4 को क्या बोलेंगे, 16 की पावर 64 अपॉन 17। अब इससे एक कम है और इवन पावर रिमाइंडर 1, वरना 17 से 16 भाग दोगे तो माइनस वन रिमाइंडर, और माइनस वन की पावर इवन है तो प्लस वन हो जाएगा, तो एक बटा सत्रह, सत्रह एज ए मतलब एक एज ए रिमाइंडर, 17 नहीं। उन्हें एक प्रॉपर्टी भी याद कर लो, x की power m upon x minus one होता है, सॉरी x प्लस वन वाला, क्योंकि नीचे बड़ा कह रहा है, तो m अगर हमारा ऑड है।
एम हमारा ऑड है, तो एक्स हमारा रिमाइंडर है और एम हमारा इवन है, तो वन हमारा रिमाइंडर है जब इस पैटर्न पे, ठीक है। एक संख्या 11 से विभाज्य है यदि वह केवल यदि संख्या में सम और विषम पदों के अंकों का योग या अं-, योग का अंतर वो जीरो का मल्टीपल हो या 11 का हो। डायरेक्ट आप जानते हो भाई 11 से डिविजिबिलिटी का रूल क्या जानते हो, sum of odd places value या sum of even places value का अंतर या तो जीरो हो जाए तो 11 का डिविजिबल या 11 का मल्टीपल 11 22 ऐसे करके, तो आंसर सी। ऑब्जर्वेशन और थ्योरी पर डिपेंड, ए बी इतना इतना इतना। अब देखो ये भुजाएं दी गई, अब जो बच्चा एक्सपर्ट है इसको देखते ही वो समझ गया, क्या समझ गया। अब दूसरा बच्चा जुझारू, अरे राइट एंगल ट्रायंगल, दो छोटी भुजाओं के वर्गों को योग बड़ी भुजा के वर्ग के बराबर, रूट थ्री का तीन, एक चार, दो का स्क्वायर चार, राइट एंगल। और आपने हाइट एंड डिस्टेंस में रूट वाले पढ़े ही होंगे, नहीं पढ़े तो पढ़ो जिस भी टीचर से पढ़ते हो। देख रहे हो ये लाइनें मेरी छोटी आ रही है तो बड़ी कर दे, मोटी कर दे, सॉरी मोटी कर दे, मोटी। अब लाइनें मेरी मोटी आएंगी, हम लोग पढ़ाते हैं मेरे दोस्त। अब ये वैल्यू भर दो, जैसे मान लो हमने यहां रूट थ्री भर दिया, यहां वन भर दिया और यहां दो भर दिया, तो इसी हिसाब से रूट थ्री भर दिया तो वो ए बी भरा और बी सी, तो यहां बी वाला आया, बी सी ए बी। अब सुनो, हम लोग जब पढ़ाते ही हैं बच्चों को तो बताते हैं कि नब्बे के साथ मतलब ये वाला जब रूट थ्री नीचे होता है तो ये वाला एंगल तीस होता है और ये वाला साठ होता है, सबको पढ़ाते हैं। हो गया। हमसे कहता भैया ए सी बी का मान बताओ, ए सी बी यानी साठ डिग्री, आंसर, मुद्दा खत्म। हाँ आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो पढ़ो। जब हम लोग ये पढ़ाते हैं कि ये पैंतालीस डिग्री है तो ये वन है, ये वन, ये वन और ये रूट टू का रेशियो होता है। जब हमने पढ़ाया कि ये साठ डिग्री होता है तो ये वन, ये रूट थ्री और ये टू का रेशियो होता है और ये वाला, तो ये सब हाइट एंड डिस्टेंस में पढ़ाते भी हैं और ज्योमेट्री में पढ़ाते हैं, सभी पढ़ाते हैं, ये नहीं कि हम ही एक इकलौते देवता हैं, समझ गए। पाई चार्ट किसी दिए गए वर्ष के दौरान भारत आने वाले विदेशी पर्यटकों यानी टूरिस्ट की विशेषताओं को दर्शाता है। यदि किसी वर्ष ढाई लाख आ गए, ढाई लाख है ना, हाँ ढाई लाख है, जीरो, तो डेटा डेटा दिया गया है। अब यहां समझो हमसे जो पूछा गया उस पर हम लोग प्रकाश डाल देते हैं, बड़ा सिंपल है। कहता है दस वर्ष से कम आयु के अमेरिकी है, अब, अब जितने हैं टूरिस्ट वो सब नहीं देखो, क्योंकि रेशियो पूछा गया है ना, सब डेटा कट जाता है। अमेरिकी कितने हैं, 40% है, तो 40% और इसमें से कितना हमें डेटा लेना है, 10 वर्ष की आयु से कम, तो बिलो द 10 ईयर वो 15% है, तो इसका 15% लेना आपको और रेशियो लगा देना है। फिर हमसे कहता है 50 वर्ष से अधिक आयु, ठीक है, और ये भी बात किसकी कर रहा है, ये अदर टूरिस्ट की बात कर रहा है, अदर टूरिस्ट की, अन्य। तो अदर टूरिस्ट की बात करें तो ये अदर है जो कि 20% है, तो ये 20% लिख दोगे, और अबव द 50 तो वो 10 हो गया। बस मेरे प्यारे दोस्तों इसको खेल लो, आंसर प्राप्त कर लो, कुछ नहीं करना, काटना पीटना है, परसेंटेज परसेंटेज स्वाहा, 0 से 0 स्वाहा, 15 चौकू 60, 20 से भाग दोगे तो थ्री इज टू वन आ जाएगा। तो right answer of this one three is to one होगा, थ्री इज टू वन, सिंपल सरल क्वेश्चन। कहता है दो संख्या एक तीसरी संख्या से इतना कम है, तीस, तो तीसरी संख्या को 100 मानो, 61 कम करोगे तो 39 आएगा और 35 कम करोगे तो 65 आएगा। कह रहा पहली संख्या और दूसरी संख्या का प्रतिशत बताओ, लगभग में भी नहीं बोला, चलो उनतालीस बटा पैंसठ गुणा 100, हमें लगा लगभग बोले, कटता है 39 से, इसलिए मतलब 13 से कटता है, तेरह तेरह उनतालीस, तेरह पच्चीस, तीन सौ बटा पांच यानी साठ परसेंटेज आंसर। ये वाला सेट मुझे थोड़ा सा आसान लग रहा है। एक वृत्त की दो जीवाएं इतना है, एक दूसरे को बिंदु वृत्त के बाहर एक बिंदु पी पर प्रच्छेद करते बढ़ाई जाती हैं। ओके, क्या बात, ध्यान देना, ये दो जीवा है, बढ़ा दिया जैसा बोल रहा है। कह रहा है एक वृत्त की दो जीवाएं हैं ए बी और सी डी, एक दूसरे को वृत्त के बाहर बिंदु पी प्रच्छेद करने के लिए बढ़ाई जाती है। फिर कहता है ए बी बराबर 7 के है, बी पी बराबर 4.2 के है, पी डी बराबर 2.8 के है और सी डी की बात हमसे चाहता है। ठीक है, अब इसकी प्रॉपर्टी आप जानते हो कि पी से बी 4.2, पी से ए 11.2, पी से डी 2.8 और पी से सी यानी 2.8 प्लस एक्स। ये प्रॉपर्टी ही है, सबको याद है आज की डेट में। पी से बी, पी से ए, पी से डी, पी से सी, लिख लेना, बोल तो दिया ये। अब इसको काट लो, 28 मतलब 2.8 से ये 4 बार में गया, ये 16.8 हो गया और माइनस में 2.8 करना है, x का मान 14 आ जाएगा। हमसे x ही पूछा गया, यानी CD की लंबाई 14 हो जाएगा। तो 14 का 14 आंसर, ठोको लाइक। ये क्वेश्चन टफ नहीं है, बहुत बेसिक है। ए की, ए की कीमत बी से 3 गुनी है। अब ए और बी ऐसे लिख दो, इससे 3 गुनी, तो माना ये x है, इसका 3 गुना तो 3x है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आगे कई सारे ऑपरेशन है तो हमने x में मान लिया, ठीक है, हाँ डाउट नहीं आना चाहिए। ठीक कहता है ए को 10% हानि पर बेचा गया, इसका 10% 30 पैसा इसमें कम कर दोगे तो 2.7x पे बेचा गया, समझ गए, 10% यानी 30 पैसा 2.7 में। बी को उसके स्वयं का 5/4 में, यानी इसको प्रॉफिट में तरीके से इसका 5/4 यानी 1.25x हो जाएगा। ए का विक्रय मूल्य बी के विक्रय मूल्य से इतना अधिक है, दोनों का अंतर लेना है, तो एक रुपया ऐसे 70 पैसे में 25 पैसे गया तो 45 पैसे आया, अंतर x बराबर अट्ठावन सौ के। करना क्या है, काटना है, कटेगा दो जीरो ऐसे, इससे ये चीज 4 बार में चली जाएगी, तीन ठो जीरो लग जाएंगे, 4000, एक्स बराबर 4000। हमसे कहता है भैया ए का मूल, तो चार त्याए बारह हजार, चार त्याए बारह, एक्स बराबर चार हजार, चार त्याए बारह, सिंपल क्वेश्चन। यहां एक तरीके से रीजनिंग का टाइप का क्वेश्चन डाल दिया इसने। कहता है 47 जहां डिवीजन है उसको मल्टीप्लाई कर दो, जहां मल्टीप्लाई है उसे डिवीजन कर दो, जहां प्लस है वहां माइनस कर दो, जहां माइनस है वहां प्लस कर दो, जहां माइनस है वहां प्लस कर दो। कह रहा है प्रभु इसको सॉल्व करो। ये क्वेश्चन रीजनिंग में दिखता है। इससे डिवाइड दो बार में और इसके साथ तो 94 हो गया, 9 में से 6 गया तो 3 आया, 91 is the right answer. कहता दिया गया पाई आरेख एक प्रकाशन द्वारा विभिन्न मतों के तहत एक पुस्तक की तैयारी पर किए गए व्यय को दर्शाता है। पुस्तक के प्रकाशन में किए गए विभिन्न व्यय कौन से दो व्यय एक साथ 108 डिग्री का बनाए। देखो 10 डिग्री की वैल्यू मतलब 10 परसेंटेज की वैल्यू 36 डिग्री होती है, क्योंकि 100% 360 डिग्री होता है। तो 108 यानी 30 परसेंटेज की वैल्यू हमें चाहिए होगी, वो 108 डिग्री के बराबर। ये पूरा का पूरा जो पाई चार्ट होता है वो 360 पर होता है और वो एज ए 100% ट्रेड करता है। तो 10% तीन सौ छत्तीस के, 30% 108। अब यहां 30% बना लो तो ये 10 और ये 20 30 सामने दिख रहा है। एक तो मिसलेनियस में और एक पेपर का यूज हो रहा है, यानी अब इसके नाम ए बी सी डी लिखे तो ए और ई बोला जा रहा है, ए और ई।
डेटा दिखा दिखा नहीं तो इस डेटा को हम जूम कर देते हैं। देख लो, अब तो दिख रहा होगा ना, 10 20 ई और ये वाला, यही दो कलर नजर आ रहे हैं। तो फास्ट कर दिया मैंने। 40 सेबों का औसत वजन इतना है, 32 का इतना है, सभी का औसत वजन बताओ। तो 40 का 33 रुपया है, 33 किलो है, और 32 का 60 किलो। ओवरऑल हमें चाहिए तो या तो गुणा करके भाग दे दो क्वांटिटी से, ठीक है, तो यहां पर या तो रेशियो ले लो, रेशियो ले लिया तो 8 से ये 5 बार में गया, 8 से ये 4 बार, मिनिमम 33 तो होगा ही होगा। 33 से ये कितना ज्यादा, 27 ज्यादा, 27 चौका 108 होता है, और ये कद्दू कटेगा, इन दोनों को बटेगा, 9 से भाग, 12 नौया 108, 33 12 45 इज द राइट आंसर। सबको आता होगा, अगर नहीं आता तो 40 गुणे 33 प्लस 32 गुणे 60 और बटा 40 प्लस 32 से 5-10 मिनट में सब खत्म हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, चिंता मत करो, थोड़ा फास्ट बताएंगे। थ्री टेन थीटा बराबर 4 के, तो टेन थीटा को हम लोग बोलेंगे sine theta upon cos theta, और 4/3, देखो जहां साइन है वहां 4, जहां कॉस है वहां 3 चिपका दो, क्योंकि ये perpendicular upon hypotenuse, base upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, base upon hypotenuse, सभी के हाइपोटेनस कट जाएंगे। तो 4 तिया एन, नचौ को 36 और 3 दूना 6 ऐसे, नचौ को 36 और 3 दूना 6 ऐसे, यानी 36 6 42 हो जाएगा और 30 ऐसे हो जाएगा। प्यारे दोस्तों 6 से भाग दे दोगे 7 बार में और 6 से भाग दे दोगे 5 बार में, यानी seven is to five answer हो जाएगा। कैसा लग रहा है, है ना आसान? ये सेट मुझे आसान लग रहा है अभी तक। दो उम्मीदवार अनंत अरविंद के बीच एक चुनाव हुआ। अनंत को कुल वैध मतों का 55%, 20% मत अवैध थे, टोटल इतने तो अरविंद को मिले वैध। देखो टोटल वोट हमारे सामने 30,000 थे, जिसमें से 20% अवैध घोषित हो गए, तो वैध कितने हैं, 80% है। और अनंत को अगर 55% मिला है तो अरविंद को 45 मिलेगा, क्योंकि 55 45 हमारा 100% होता है और हमको अरविंद का ही पूछा गया 45%। बस इसको कैलकुलेट कर लो। देखो परसेंटेज जीरो की बलि मांगता है, तुरंत दे दो, 2 0 2 0। अब 3 का गुणा इसमें करोगे तो 135 आ जाएगा, गुणे 80 कर लो, 0 ऐसे आएगा, 8 5 40, 4 हासिल, और 13 अट्ठे 112 और 4, एक मिनट, 13 अट्ठे, कुछ गड़बड़ तो नहीं हुआ, 4 3 35, 8 5 40, ठीक है।
अच्छा तेरह अट्ठे एक सौ चार होता है ना मेरे भाई, तेरह अट्ठे एक सौ चार और चार एक सौ आठ, ढीला हो गया था मेरे साथ। दस हजार दया, दस हजार आठ सौ is the right answer of this one, question number बीस का। समद्विबाहु त्रिभुज में शीर्ष कोण आधार कोणों का योग का चार गुना होता है, ऐसा बोला है। शीर्ष कोण के वर्गमूल का मान बताओ। तो प्यारे दोस्तों ये हमने बना लिया समद्विबाहु त्रिभुज। अगर इसको थीटा और थीटा घोषित कर दिया तो ये कह रहा भैया इन दोनों के योग का चार गुना यानी ये आठ थीटा, और सभी को जोड़ा तो टेन थीटा, और त्रिभुज के तीनों कोणों का सम 180 डिग्री होता है तो थीटा बराबर 18 डिग्री की हो गया। फिर हमसे कहता है जो ये शीर्ष कोण है इसका वर्गमूल बताओ, तो 18 और 8 थीटा है तो 8 का गुणा कर लो 144, तो बाहर आएगा 12। तो right answer of this one 12। एक बाल्टी में दूध और पानी का मिश्रण 7 और 5, ये बाल्टी है 7 और 5 है, बोलो हाँ। तो ऐसा कर लो, इसको जनरल कर लेते हैं, सात एक्स और पांच एक्स तरीके हैं पर हम जनरली बताएंगे, वो जल्दी हो जाएगा। इस क्वेश्चन में कहता है यदि 9 लीटर दूध को पानी में बदला गया तो 9 लीटर दूध निकाल दो और उसकी जगह 9 लीटर पानी डाल दो, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. कह रहा है यदि 9 लीटर दूध को पानी से बदल दिया जाए तो ऊपर वाला पोर्शन मिल्क है, 9 लीटर निकाला तो 9 लीटर पानी झोंक दिया और नया रेशियो कहता है सेवन is to nine आ गया। तो भैया हमें एक्स निकाल लो मोटा मोटा, और फिर हमसे कह रहा है शुरुआत में बाल्टी में कितना दूध है, तो यानी वो हम निकालेंगे, वो हम निकालेंगे। तो देखो नौ सत्ते तिरसठ और ये पैंतीस, तिरसठ और पैंतीस अंतर नहीं समझे, नौ सत्ते तिरसठ ये पैंतीस, तेरह में से पांच गया आठ आया, अट्ठाईस एक्स आ जाएगा। नौ नौ या इक्यासी नौ यानी पंद्रह गुणे नौ सात सोलह, सोलह गुणे नौ ये हो गया, यानी टोटल अट्ठाईस एक्स की वैल्यू सोलह एक्स, सोलह गुणे नौ। और हमसे कहता है भैया बाल्टी में दूध कितना था, तो दूध तो सात एक्स था, तो अट्ठाईस में चार का भाग दोगे सात एक्स होगा ना, तो इसमें भी चार का भाग दे दो, चार से ये चार बार में गया, नचो को छत्तीस लीटर था बाल्टी में मिल्क। है ना आसान तरीका, वैसे करते तो आपको टफ लगता। कहता रामू ने कुछ धनराशि आठ परसेंट प्रतिवर्ष साधारण ब्याज पे निवेश की और आठ वर्षों में ये राशि बढ़कर इतनी हो गई। देखो हमेशा याद रखना प्रिंसिपल एज ए हंड्रेड परसेंट होता है और रेट इंटू टाइम का गुणा आठ परसेंट आठ साल अठारह चौसठ परसेंट यानी चौसठ परसेंट हमारा ब्याज हो गया, तो एक सौ चौसठ परसेंटेज की वैल्यू आठ सौ बीस हो गई।
तो कहीं ना कहीं इसका 5 गुना हो गया। तो प्रिंसिपल अगर आप निकालने जाओगे तो प्रिंसिपल हमारा 500 हो जाएगा। This is the principal, बोलो हाँ। अब हमसे कहता है यदि उसी राशि को 10 वर्षों की अवधि में 20% साधारण ब्याज पर निवेश किया जाता तो राशि कितना, तो प्रिंसिपल तो 100% होता है। अब यहां पर रेट इंटू टाइम का गुणा किया तो 200% ब्याज मिल रहा है, यानी 200% इसमें जोड़ोगे तो यानी 300 परसेंटेज हमारा अमाउंट होगा। तो ये हमारा अगर 500 के है तो ये 1500 के होगा। ये सबसे सिंपल तरीका है और ये ओरल वाला तरीका है, है नहीं है, आसान सेट था। 4 के एम पी एच की गति से इतने मिनट में एक निश्चित दूरी तय करता है, तो समान दूरी इतना, दोनों की डिस्टेंस बराबर कर दो। तो 4 की स्पीड में, अब ये 4 15 को बोलते हैं 1/4 घंटा, तो छह चौक चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस बटा चार ऐसे आएगा। कह रहा समान दूरी कितनी स्पीड, तो एक्स, और इसको बोलते हैं 10 को 10/60, तो घंटा में तब्दील, तो 1/6, तो 31/6 आ जाएगा। छह पंचे तीस एक इकतीस, छह चौक चौबीस एक पच्चीस, समझ गए ना। अब इसको एक्स निकाल लो मेरे भाई, एक्स कैसे निकालेंगे, 4 से 4 गया, ये 150 और 31 से भाग दे देना, यही एक्स हो जाएगा, 150 बटा इकतीस। अंतिम त्रिभुज एबीसी और पीक्यूआर समरूप है, दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल इतना है। जब दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो उनका क्षेत्रफल भुजा का स्क्वायर होता है। तो 289 पहले का, दूसरे का 576। पहले की भुजा देखो क्या है, मतलब ट्रायंगल एबीसी तो भुजा एसी होगा तो एसी का स्क्वायर, और दूसरे की भुजा पीआर है तो समझ गए 12 का स्क्वायर, दोनों साइड स्क्वायर ले लो, 17 अपॉन चौबीस ऐसे आ गया, एसी अपॉन 12 ऐसे आ गया। 12 से ये दो बार भाग दोगे तो एसी बराबर 8.5 आ जाएगा। यानी इस क्वेश्चन का आंसर 25 का 8.5 आएगा, 8.5, यही इसका सही आंसर। उम्मीद है सेशन आपको समझ में आया होगा, खुशी मिली होगी। ठीक है, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।